नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। तो दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ class9th के स्टूडेंट्स के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आप लोगों का टर्म सेकेंड Exam Pattern पर बेस्ड आपका अभ्यास पत्र यानी कि practisepaper. और दोस्तों, ये practisepaper आपका हिंदी मीडियम में है और सॉल्व्ड है। तो इसी तरह से आपका सेकेंड टर्म एग्ज़ाम भी होने वाला है, जो कि आपका दो घंटे आपको टाइम दिया जाएगा, चालीस नंबर का आपका पेपर होगा। और इसके कुछ जो सामान्य निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं वो हैं कि आपका पेपर पांच खंडों में बटा होगा, का, खा, गा, घा और डा। इस पूरे प्रश्न पत्र में आपके तेरह प्रश्न होंगे बच्चों, और इसके अलावा सभी प्रश्न आपको करने अनिवार्य होंगे, लेकिन उन कुछ क्वेश्चंस में और या अथवा का जो ऑप्शन होता है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। खंड आ, खंड का वाला जो प्रश्न है वो एक से पाँच तक के प्रश्न है और वो दो अंक में आपसे पूछे जाएंगे, चालीस शब्दों में उनका आंसर आपको देना है। खंड खा में छः से आठ तक प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तीन नंबर आपके प्रत्येक प्रश्न का होगा और आंसर आपको अस्सी वर्ड्स में देना है। खंड गा में बेटा नाइन्थ और टेंथ दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, पाँच अंक का आपका ये क्वेश्चन होगा और एक सौ बीस शब्दों में आपको इनके उत्तर देने हैं। खंड घा में ग्यारह और बारह प्रश्न है और ये स्रोत पर आधारित प्रश्न है। जो खंड घ डा है मतलब उसमें आपका सिर्फ एक ही प्रश्न है और वो तीन अंक का है और ये मानचित्र पर आधारित है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम देख लेते हैं तुम्हारे क्वेश्चंस को। तो खंड का की अगर हम बात करें तो खंड का में बेटा आपका पहला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के बीच वर्साय की संधि में ही बो दिए गए थे, टिप्पणी कीजिए। तो बेटा हम इसका आंसर देखने के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल हमको करना पड़ेगा और इसका आंसर होगा, प्रथम विश्व युद्ध में जर्मन की पराजय के बाद वर्साय में हुई संधि शांति की शर्तें जर्मनी के लिए काफ़ी अपमानजनक थीं। इस संधि की वजह से जर्मनी को अपने सारे उपनिवेश, तकरीबन दस प्रतिशत आबादी, तेरह प्रतिशत भूभाग और पचहत्तर परसेंट लोह भंडार और छब्बीस परसेंट कोयला भंडार मित्र राष्ट्रों के हवाले करना पड़ा। इसके अतिरिक्त उस पर छह अरब पौंड का जुर्माना लगाया गया। इन संधि शर्तों ने हिटलर जैसे तानाशाहों को उभरने का मौका दे दिया। इससे हम कह सकते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के जो बीज थे वो वर्साय की संधि में ही बो दिए गए थे। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन जो आपसे यहाँ पर पूछा गया है वो है, भारत में गरीबी के प्रमुख कारणों की विवेचना कीजिए। इसके लिए भी हमको थोड़ा सा नीचे जाना होगा।
इसके आंसर हैं गरीबी के प्रमुख कारण यानी कि फर्स्ट जनसंख्या की अधिकता, सेकंड अशिक्षा, थर्ड व्यावसायिक शिक्षा का अभाव और फोर्थ औपनिवेशिक सरकार की नीतियाँ। थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों आपका, उन महत्वपूर्ण मानदंडों का वर्णन कीजिए जो किसी भी चुनाव को लोकतांत्रिक बनाते हैं। तो आपको बताना है चुनाव को लोकतांत्रिक किस प्रकार या किन मानदंडों से बनाया जा सकता है। तो वो निम्नलिखित हैं। पहला, समान मताधिकार, दूसरा, चुनाव में विकल्प, तीसरा, नियमित अंतराल पर चुनाव और चौथा, स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव। देख लेते हैं आपका चौथा प्रश्न। तो दोस्तों चौथा प्रश्न है आपके लिए, उत्तर भारत में पूर्व की अपेक्षा पश्चिम में वर्षा कम क्यों होती है? यानी कि पश्चिम में वर्षा अधिक होती है और पूर्व में कम होती है, क्यों होती है? तो दक्षिण पश्चिमी मानसूनी पवनें क्रमशः पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं। इस क्रम में इन पवनों द्वारा लाई गई जलवाष्प की मात्रा घटती जाती है। अतः देश के उत्तरी भाग के पश्चिमी भागों में वर्षा पूर्वी इलाकों की अपेक्षा कम हो जाती है। तो दोस्तों ये था इसका कारण। क्वेश्चन नंबर पाँच जो यहाँ पर आपको दिया गया है वो है रूसी समाज किस प्रकार समाजीकृत हुआ। यहाँ पर रूसी समाज के बारे में पूछा गया है। बेटा ये वाला जो प्रश्न है ये भी आपका दो नंबर का प्रश्न है और ये लास्ट प्रश्न है जो आपसे दो नंबर में पूछा गया है। इसमें आप लिख सकते हैं गृह युद्ध के दौरान भी बोल्शेविकों ने उद्योगों और बैंकों के राष्ट्रीयकरण को जारी रखा, केंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था को लागू किया। इसके अलावा किसानों ने समय-समय पर सामूहिक खेती करना भी शुरू कर दिया। अब आ जाते हैं हम खंड खा में। तो बेटा हमने खंड खा के प्रश्न जो हैं वो तीन नंबर के प्रश्न हैं, दो नंबर वाले प्रश्न आपके ख़त्म हो गए हैं अभी। और खंड खा में आपका जो पहला प्रश्न है वो है नाज़ी समाज में महिलाओं की भूमिका का वर्णन आपको यहाँ पर करना है। या तो आपको महिला की भूमिका लिखनी है अगर आपको आता है तो, और नहीं आता तो आप नाज़ी शासनकाल के दौरान जनसंहार के मुख्य निशाने पर कौन था ये बताना है। तो आ जाते हैं बेटा, देख लेते हैं इन दोनों का आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है ये आपका तीन नंबर का प्रश्न है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ और इसमें आपको ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले महिलाओं वाला देखते हैं। सबसे पहले लड़कियों का फर्ज एक अच्छी माँ बनना और शुद्ध आर्य रक्त वाले बच्चे को जन्म देना था, पहला पॉइंट। दूसरा, नस्ल की शुद्धता बनाए रखने, यहूदियों से दूर रहने, घर संभालने और बच्चों को नाज़ी मूल्य मान्यताओं की शिक्षा देने का दायित्व भी महिलाओं को ही सौंपा गया था। तीसरा, उन्हें समझाया जाता था कि औरत मर्द के लिए समान अधिकारों का संघर्ष बिल्कुल गलत है, समाज को नष्ट कर देगा अगर इस तरह की चीज़ों को फ्रंट पे लाया जाएगा। ठीक है, आप ये भी लिख सकते हो, इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई पॉइंट है तो आप उसको भी दे सकते हो। और जो दूसरा पॉइंट था जिसमें नरसंहार के बारे में पूछा गया था, दूसरा क्वेश्चन था, तो उसका पॉइंट्स में आप लिख सकते हैं, सबसे पहले यहूदियों के बारे में लिख सकते हैं, दूसरा जर्मन में रहने वाले जिप्सी एवं अश्वेत के बारे में, और तीसरा शारीरिक या मानसिक रूप से अयोग्य व्यक्तियों के बारे में यहाँ पर बोला जा सकता है, लिखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपसे तीन मार्क्स में ही पूछा गया है और ये प्रश्न है, भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियों और कार्यों का वर्णन कीजिए। प्रधानमंत्री की शक्ति क्या-क्या होती हैं ये आपको बताना है और तीन नंबर में बताना है, तो कम से कम आप तीन पॉइंट तो इस क्वेश्चन पे यहाँ पर दोगे। तो सबसे पहले सरकार का प्रमुख होने के नाते कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करना आ, होता है प्राइम प्रधानमंत्री का महत्वपूर्ण कार्य। दूसरा, विभिन्न विभागों के कार्य का समन्वय समन्वय करना। तीसरा, विभिन्न मंत्रियों को काम का वितरण एवं पुनः वितरण करना। ठीक है, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पर आपका, भारत में निर्धनता रेखा का आंकलन कैसे किया जाता है, इसका वर्णन कीजिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, पॉसिबिलिटी है कि आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ये है क्वेश्चन नंबर एट। भारत में निर्धनता रेखा का आकलन सामान्यतः हर पाँच वर्ष पर प्रतिदर्श सर्वेक्षण के माध्यम से किया जाता है। यह सर्वेक्षण राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन, जिसको कि एनएसएसओ कहा जाता है, उसके द्वारा कराए जाते हैं। दूसरा, भारत में निर्धनता रेखा आकलन के कुछ नियम यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि कैलोरी आवश्यकताओं के आधार पर ग्रामीण क्षेत्रों में जो व्यक्ति 2400 कैलोरी प्रतिदिन और नगरीय क्षेत्रों में 2100 कैलोरी प्रतिदिन यूज़ करते हैं या प्रयोग में लेते हैं, वो निर्धनता रेखा से ऊपर होते हैं। ठीक है, जिनको इससे कम कैलोरी प्रतिदिन मिलती है उनको निर्धनता रेखा से नीचे माना जाता है, यानी कि गरीब की श्रेणी में गिना जाता है। दूसरा, प्रति व्यक्ति मौद्रिक व्यय की गणना 2011-12 के अनुसार यदि हर व्यक्ति 816 रुपये का व्यय करता है हर महीने तो ठीक है, और अगर इससे कम करता है तो वो गरीब की श्रेणी में है। और नगरीय क्षेत्रों में यानी कि शहरों में यदि प्रति व्यक्ति हज़ार रुपये कोई व्यक्ति खर्च करता है अपने ऊपर महीने में तो वो गरीब की श्रेणी से बाहर है। इसका मतलब अगर किसी परिवार में चार लोग शहर में रहते हैं तो अगर वो महीने में चार हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो वो गरीब नहीं है। अगर वो चार हज़ार के बदले पैंतीस सौ रुपये खर्च करते हैं तो वो गरीब हैं। ठीक है, इसी तरह से गांव का भी यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं तुम्हारा क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके खंड गा से, और यहाँ पर प्रश्न है आपके पाँच नंबर का एक। दो प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछे गए हैं, जिसमें नवें क्वेश्चन में आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। इसमें ऊपर वाला क्वेश्चन है, लोकसभा के संसद का लोअर हाउस किसे कहा जाता है, लेकिन यह राज्यसभा अर्थात अपर हाउस से अधिक शक्तिशाली होता है और क्यों? यानी कि आपको लोकसभा संसद का लोअर हाउस और अपर हाउस बताना है, और अपर हाउस किस प्रकार आ, मतलब अधिक शक्तिशाली है वो बताना है। सेकंड में इसी के अथवा में आपसे पूछा गया है कि आपके विचार में भारतीय न्यायपालिका स्वतंत्र क्यों है, तो न्यायपालिका स्वतंत्र है उसका आपको यहाँ पर कारण बताना है। तो दोस्तों इसका आंसर देख लेते हैं हम एक बार। तो सबसे पहले हमें बताना है अपर क्यों ज़्यादा मतलब हाउस लोअर हाउस से कैसे शक्तिशाली है। तो पॉइंट फर्स्ट हम देखते हैं कि दोनों सदनों के बीच मतभेद की स्थिति में अंतिम फैसला दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में लिया जाता है। सदस्यों की संख्या अधिक होने की स्थिति में लोकसभा के विचार की प्राथमिकता मिलने की संभावना अधिक रहती है। सेकंड, पैसों के मामले में लोकसभा का अधिकार अधिक होता है। राज्यसभा इससे संबंधित कानून को खारिज नहीं कर सकती, उसे पारित करने में अधिक से अधिक चौदह दिन की देरी कर सकती है, लेकिन उसको सिरे से खारिज नहीं कर सकती। तीसरा, राज्यसभा धन विधेयक के संबंध में संशोधन का सुझाव दे सकती है, परंतु यह लोकसभा का ही अधिकार है कि वो इन सुझावों को माने या ना माने। चौथा पॉइंट है, लोकसभा मंत्रिपरिषद को नियंत्रित करती है। सिर्फ वही व्यक्ति प्रधानमंत्री बन सकता है जिसे लोकसभा में बहुमत हासिल किया हो। अथवा वाले क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। तो एक बार किसी व्यक्ति को सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के बाद उसे संसद के अलग-अलग सदनों के दो तिहाई बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित कर कर ही हटाया जा सकता है। सेकंड, अगर न्यायपालिका को लगता है कि विधायिका द्वारा कोई कानून संविधान के खिलाफ है तो वो ऐसे कानून को अमान्य कर सकती है। तीसरा, इसी तरह जब उसके सामने किसी कानून या कार्यपालिका की कार्यवाही को चुनौती मिलती है तो वे उसकी संवैधानिक वैधता तय करते हैं। चौथा, अदालतें सरकार को निर्णय करने की शक्ति के दुरुपयोग से रोकने के लिए हस्तक्षेप करती हैं। और पांचवा, वे सरकारी अधिकारियों को भ्रष्ट आचरण करने से भी रोकती हैं। तो बेटा ये है आप लोगों का आ, मतलब क्वेश्चन नंबर नाइन और इसका सॉल्यूशन यहाँ पर आपको कम से कम भी तो पाँच पॉइंट्स में ज़रूर देना है, क्योंकि ये प्रश्न आपका पाँच नंबर में आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन भी बेटा आपका पाँच नंबर में ही आपको उसका आंसर देना है और वहाँ पर भी आपको विकल्प देखने के लिए मिलेगा। पहला प्रश्न है, भारत में निर्धनता में अंतर राज्य असमानताओं का एक विवरण प्रस्तुत कीजिए। और सेकंड है, भारत में 1973 से निर्धनता की प्रवृत्तियों की चर्चा कीजिए। तो बेटा ध्यान रखिए, निर्धनता पर क्वेश्चन जरूर आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि निर्धनता पे इससे पहले भी प्रश्न अभी आ चुका है। तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर, और ये भी आपका पाँच नंबर का प्रश्न है, तो कम से कम पाँच पॉइंट तो हमको देने ही होंगे। तो इसका फर्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक राज्य में निर्धन लोगों का अनुपात एक समान नहीं है। सेकंड, वर्ष 11-12 में भारत में निर्धनता का अनुपात 22% था। तीसरा, बिहार और उड़ीसा क्रमशः 33.7 और 32.6% निर्धनता औसत के साथ दो सर्वाधिक निर्धन राज्य बने हुए हैं। चौथा, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश में ग्रामीण निर्धनता के साथ साथ नगरीय निर्धनता की भी अधिक मात्रा है। पांचवा, पंजाब और हरियाणा जैसे राज्य उच्च कृषि वृद्धि दर से निर्धनता कम करने में पारंपरिक रूप से सफल रहे हैं। देख लेते हैं अथवा में आंसर। तो इसका फर्स्ट पॉइंट है, भारत में निर्धनता अनुपात वर्ष 93-94 में 45% से था और वर्ष 2005 में ये कम होकर के 37.2% तक हो गया और इसके अंदर गिरावट आई। वर्ष 2011-12 में निर्धनता रेखा के नीचे निर्धनों का अनुपात भी गिरकर 22% रह गया। यदि यही प्रवृत्ति रही तो अगले कुछ वर्षों में निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों की संख्या 22 से लगभग 20% भी आ सकती है।
इसके बाद चौथे पॉइंट में हम लिख सकते हैं, यद्यपि निर्धनता रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का प्रतिशत पूर्व के दो दशकों में गिरा है। निर्धन लोगों की संख्या चार और पाँच में 407 मिलियन से गिरकर 270 मिलियन रह गई वर्ष 2011-12 में। माना जा सकता है कि औसतन गिरावट 2004 और 5 में आई थी और वो आई थी 2.2 परसेंट। तो ठीक है, अब हम जाएंगे हमारे खंड घा पर। तो ये खंड घा पर आएगा आपका क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 11 जो बेटा ये क्वेश्चन है ये चार नंबर का प्रश्न है और दो प्रश्न हैं। इसके अंदर आपको प्रश्न करने से पहले अनुच्छेद को पढ़ेंगे। एक तरह से ये केस स्टडी वाले प्रश्न बोले जाते हैं। तो अनुच्छेद हम पढ़ लेते हैं। समाज परिवर्तन के समर्थकों में एक समूह उदारवादियों का था। उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों का बराबर सम्मान हो, बराबर सम्मान हो और सबको जगह मिले। शायद आप जानते होंगे कि उस समय यूरोप के देशों में प्राय किसी एक धर्म को ही ज़्यादा महत्व दिया जाता था। ब्रिटेन की सरकार चर्च ऑफ इंग्लैंड का समर्थन करती थी। ऑस्ट्रिया और स्पेन कैथोलिक चर्च के चर्च के समर्थक थे। उदारवादी समूह वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के भी विरोधी थे। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे। उनका कहना था कि सरकार को किसी के अधिकारों का हनन करने या उन्हें छीनने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। यह समूह प्रतिनिधित्व पर अधिकार एक ऐसी निर्वाचित सरकार के पक्ष में था जो शासकों और अफसरों के प्रभाव से मुक्त और सुप्रशिक्षित न्यायपालिका द्वारा स्थापित किए गए कानून के अनुसार शासन कार्य चलाए। पर यह समूह लोकतंत्रवादी नहीं था। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी सभी नागरिकों को वोट का अधिकार देने के पक्ष में नहीं थे। उनका मानना था कि वोट का अधिकार केवल संपत्तिधारियों को ही मिलना चाहिए। इसके विपरीत रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। उदारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। वे निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, लेकिन केवल कुछ लोगों के पास संपत्ति के संकेंद्रण का विरोध जरूर करते थे। रूढ़िवादी तबका रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ था, मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद तो रूढ़िवादी भी बदलाव की जरूरत को स्वीकार करने लगे थे। परंतु समय में यानी 18वीं शताब्दी में रूढ़िवादी आमतौर पर परिवर्तन के विचारों का विरोध करते थे।
लेकिन 19वीं सदी आते आते वे मानने लगे कि कुछ परिवर्तन आवश्यक हो गया है, परंतु वे चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए, अर्थात अतीत को पूरी तरह से ठुकराया ना जाए और बदलाव की जो प्रक्रिया हो वो धीमी हो। तो बेटा यहाँ पर आपसे इस पैराग्राफ पे या इस केस पर तीन प्रश्न पूछे गए हैं। पहला, उदारवादी लोकतंत्रवादियों से किस प्रकार भिन्न थे? और दूसरा, रेडिकल समूह के राजनीतिक विचार क्या थे? तीसरा, रूढ़िवादी किस प्रकार रेडिकल समूह और उदारवादियों के खिलाफ थे? तो हम इसका आंसर देख लेते हैं। उसके बाद इसका एक और आपको एक पैराग्राफ दिया गया है जिस पर आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो बेटा सबसे पहले इसका फर्स्ट का आंसर देखेंगे कि उदारवादी समूह लोकतंत्रवादी नहीं था। बेटा ये एक नंबर में आपसे पूछा गया है। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी सभी नागरिकों को वोट का अधिकार देने के पक्ष में नहीं थे। उनका मानना था कि वोट का अधिकार केवल संपत्तिधारियों को ही मिलना चाहिए। दूसरा आपसे जो पूछा गया है वो भी एक नंबर में है और ये है रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित है। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। उदारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। तीसरा पॉइंट ये आपसे टू मार्क्स में यहाँ पर आपको देना है आंसर। तो रूढ़िवादी तबका रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ था, मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद तो रूढ़िवादी भी बदलाव की जरूरत को स्वीकार करने लगे थे। पुराने समय में यानी 18वीं शताब्दी में रूढ़िवादी आमतौर पर परिवर्तन के विचारों का विरोध करते थे, लेकिन 19वीं सदी आते आते वो भी मानने लगे कि कुछ परिवर्तन आवश्यक हो गया है, परंतु वे चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए, अर्थात अतीत को पूरी तरह ठुकराया ना जाए और बदलाव की प्रक्रिया को धीमा कर दिया जाए। इसी तरह से आपका एक और प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछा गया है, उसके लिए भी आपको एक पहले अनुच्छेद पूरा पढ़ना होगा और प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। ये है, ये भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन हैं। मानसूनी वन भी इन वनों को कहा जाता है। ये उन क्षेत्रों में विस्तृत हैं जहां 70 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। इस प्रकार के वनों में वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में 6 से 8 सप्ताह के लिए अपनी पत्तियां गिरा देते हैं।
जल की उपलब्धता के आधार पर इन वनों को आर्द्र या शुष्क पर्णपाती वनों में विभाजित किया जाता है। इनमें से आर्द्र या नम पर्णपाती वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां 100 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। अतः ऐसे वन देश के पूर्वी भाग, उत्तरी पूर्वी राज्यों, हिमालय के गिरिपथ प्रदेशों, झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तथा पश्चिमी घाटों के पूर्वी ढालों में पाए जाते हैं। सागौन के इन वनों की सबसे प्रमुख प्रजाति है। बांस, साल, शीशम, चंदन, खैर, कुसुम, अर्जुन, शहतूत के वृक्ष व्यापारिक महत्व वाली प्रजातियां हैं। शुष्क पर्णपाती वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा 70 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के बीच होती है। ये वन प्रायद्वीपीय पठार के ऐसे वर्षा वाले क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। विस्तृत क्षेत्रों में प्राय सागौन, साल, पीपल तथा नीम के वृक्ष उगते हैं। इन क्षेत्रों के बहुत बड़े भाग कृषि कार्य में प्रयोग हेतु साफ कर लिए गए हैं और कुछ भागों में पशुचारण भी होता है। इन जंगलों में पाए जाने वाले जानवर प्राय सिंह, शेर, सुअर, हिरण और हाथी हैं। विविध प्रकार के पक्षी, छिपकली, सांप और कछुए भी यहाँ पाए जाते हैं। इस अनुच्छेद पर आपसे जो प्रश्न पूछे गए हैं वो हैं कि किस प्रकार की वनस्पति की चर्चा उपरोक्त अनुच्छेद में की गई है। सेकंड, किन क्षेत्रों में ये वन पाए जाते हैं। तीसरा, आर्द्र व शुष्क पर्णपाती वनों के बीच अंतर। ये जो लास्ट वाला है उसका आंसर आपको दो नंबर में देना है और पहले वाले दो प्रश्न एक और दो नंबर के हैं। तो पहले का आंसर तो बिल्कुल सीधा सीधा उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन के बारे में यह अनुच्छेद दिया गया है। दूसरा, आर्द्र पर्णपाती वन देश के पूर्वी भागों, उत्तर पूर्वी राज्यों, हिमालयों के गिरिद प्रदेशों, झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तथा पश्चिमी घाटों के पूर्वी ढालों में पाए जाते हैं। शुष्क पर्णपाती वन कहाँ पाए जाते हैं? प्रायद्वीपीय पठार के ऐसे वर्षा वाले क्षेत्र जैसे कि उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानी भागों में। अब आपसे इन दोनों में अंतर पूछा गया है, तो सबसे पहले बात करेंगे आर्द्र पर्णपाती वन की। तो यहाँ पर वर्षा होती है 100 सेंटीमीटर से लेकर के 200 सेंटीमीटर तक और शुष्क पर्णपाती में वर्षा होती है 70 से लेकर 100 तक। मतलब यहाँ पर इतनी वर्षा से दुगनी तिगनी वर्षा हो जाती है आर्द्र पर्णपाती वनों में। और सेकंड पॉइंट है, सागौन इन वनों की सबसे प्रमुख प्रजाति है। मतलब यहाँ पर जो वन में जो मुख्यतः पेड़ पाए जाते हैं वो हैं बांस, साल, शीशम, चंदन, कुसुम, अर्जुन और सहतूत। इसके अलावा शुष्क पर्णपाती वनों में जो पेड़ पाए जाते हैं सागौन, साल, पीपल और नीम। ठीक है बेटा, अब सिर्फ आपका एक क्वेश्चन बचा है और वो है आपका मैप। मैप बेटा आपसे तीन नंबर में पूछा जाएगा और मैप यहाँ पर आपको दिया गया है कि विश्व के राजनीतिक मानचित्र में बिंदु ए से एक स्थान अंकित किया गया है। इस बिंदु को निम्नलिखित जानकारी की सहायता से पहचानिए और उसका सही नाम मानचित्र पर खींची गई रेखा पर लिखिए। एक मित्र राष्ट्र है और यहाँ पर आपको पॉइंट दिया गया है ए। तो मित्र राष्ट्र कौन सा है आपका? संयुक्त राज्य अमेरिका। मित्र राष्ट्र और आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है बेटा, अब इसी तरह आपका तेरह पॉइंट टू करके आपको क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के यानी कि विश्व मानचित्र से आपसे क्वेश्चन आ गया है। आपका जो आ, मैप आएगा वो विश्व और भारत दोनों मानचित्र से आएगा, तो विश्व के मानचित्र से आपने सॉल्व कर दिया। एंड सेकंड जो है वो आपका भारत के मानचित्र पर है और इसमें आपको दर्शाना है क्या, वुलर झील और सांभर झील और पुलिकट झील। ठीक है, इससे पहले वाला विश्व वाला आपका एक नंबर में था और भारत में आपका दो नंबर से आपसे पूछा गया है। तो अब इस चीज़ को आपको इस मानचित्र पे यहाँ पर दिखा देना है। तो सबसे नीचे आपको दिखाना है पुलिकट झील को और इसके अलावा सांभर झील राजस्थान में और वुलर झील आपकी हिमाचल में है शायद। आ, नहीं बेटा, ये पड़ेगी आपकी जम्मू एंड कश्मीर में। तो बेटा ये हो गए आपकी तीनों झील, वुलर झील जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है और ये आपकी सांभर झील जो राजस्थान में है और आपकी पुलिकट झील। तो बेटा ये था आपका एक सैम्पल पेपर जो कि सॉल्यूशन के साथ था एसएसटी सब्जेक्ट का। अगर आपको अपने दूसरे सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर भी मुझसे चाहिए तो जो सब्जेक्ट का सैम्पल पेपर आपको पहले चाहिए उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं उसी को आपके लिए पहले लेकर के आऊँगी। तो दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।